कुंडली के छठे भाव में उच्च के Ketu का क्या प्रभाव होता है? वैदिक ज्योतिष में Ketu वैराग्य, आध्यात्मिकता और कर्म संबंधी प्रभावों का प्रतिनिधित्व करता है। कुंडली के छठे भाव में उच्च होने पर, जो शत्रुओं, ऋणों, बीमारियों और दैनिक कार्यों को नियंत्रित करता है, Ketu अद्वितीय प्रभाव लाता है। यहाँ उच्च के Ketu एक ऐसे व्यक्ति को दर्शाता है जिसके पास मजबूत उपचार क्षमताएं और बाधाओं पर काबू पाने की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है। ऐसे व्यक्ति अक्सर चुनौतियों का सामना करने में माहिर होते हैं, जिससे वे महान समस्या समाधानकर्ता बन जाते हैं। वे दुश्मनों या प्रतिस्पर्धियों को हराने की प्रवृत्ति रखते हैं, क्योंकि Ketu एक विश्लेषणात्मक और अलग दृष्टिकोण प्रदान करता है, जिससे वे विवादों और विरोधियों को शांति से संभाल सकते हैं। हालांकि Ketu के प्रभाव से अचानक और अप्रत्याशित स्वास्थ्य समस्याएं या असामान्य बीमारियां भी हो सकती हैं। व्यक्तियों के लिए अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना और तनाव से बचना महत्वपूर्ण है। आध्यात्मिक रूप से इस स्थिति में Ketu भौतिक चिंताओं से अलगाव में मदद करता है, जो उच्च ज्ञान या आंतरिक शांति चाहने वालों के लिए फायदेमंद है। इस प्रकार छठे घर में उच्च Ketu प्रतिकूलताओं पर विजय और आध्यात्मिक विकास का मिश्रण प्रदान करता है, लेकिन शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।